असलाम अलेकुम मेरा नाम है मुहमन मतीन जान और आप देख रहे हैं टाइप से वाइरिंग आज आपको मैं दिखाने जा रहा हूं कि किस तरह आप अपने एलेक्टिकल वर्क को सेफ बना सकते हैं आप को किस तरह से बिजली नहीं लग सकती जो आपके लिए सबसे पहले ज़ जाते हैं कि यह क्रेंट आपको नहीं लगे तो आपको सबसे पहले अपनी प्रोटेक्शन करने ज़रूरी है अब भी आप देखिए कि मैं कैसे इसको ताड लगाता हूं और आगे इसको हाथ लगा लेता हूं और यह मुझे क्रेंट नहीं पड़ा जबके आप देखेंगे क मेरे अंदर फुल करेंट है जैसा कि आप देखेंगे मेरे अंदर फुल करेंट है आप यह कहीं पर लगा सकते हो फेस पर लगाओ यह बालों पर लगाओ यह देखें टैस्टर चल रहा है और कहीं पर लगाओ तो यह टैस्टर चलता होगा ठीक है तो सबसे आपको देखना यह जरूरी है कि यह टेस्टर यह क्रण मुझे क्यों नहीं लग रहा इसके लिए एक छोटी सी इस्तियात है कि आपको जब इदर से पकड़ा है आपका हाथ दिवार पर यह जमीन पर नहीं लगना चाहिए नमबर दो आपके शूज हमेशा एक हाई इंसुलेटिड होने चाहिए यह शूज देखें इसका नीचे का सोल कितना मोटा है जो मिझे बिलकुल जमीन से बचा के रखता है कि इसके अंदर से मेरे अंदर से करण जमीन में नहीं जा सकता यह एक में प्रोटेक्शन है अगर आपके पास इ या कोई मोटा गदा प्लास्टिक या ऐसी कोई चीज जिसका तालुक आपका जमीन से ना हो रहा हो उसकी रजिस्टनस बिलकुल जीरो हो सबसे जरूरी बात तो यह है कि अगर आप एलेक्ट्रिकल वर्क कर रहे हैं या कोई लक्ट्रिशन हैं तो काम करने से पहले आपने ऐ इदर चेक कर रहे हैं तो आप हाथ दिवार पर ना रखें जब यह करण आपको लगता है तो आप विल्लकुल एक खास मकसूस फासले पर करके आप उसको काम करें और हाथ कहीं पर भी टैच नहीं होना चाहिए साफ सुत्रा काम हो तो यह है आपकी एलेक्ट्रिकल से जा रहा है और तमाम खतरा आप उससे आप इसे बस सकते हैं इन्शाला आपको अगली वीडियो में मैं अगले सेफ्टी टिप बताऊंगा तो दौा में या रखना अलाहाफीज